राधे राधे, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। अक्सर चाय पीकर जिन कुल्हड़ को हम इधर उधर फेंक देते हैं, इस वीडियो को देखने के बाद आप ऐसा कभी भी नहीं करेंगे। तो चलिए आज इन मिट्टी के कुल्हड़ से हम बनाते हैं बहुत ही प्यारी हैंगिंग। ये हैंगिंग बहुत ही कलरफुल होने वाली है क्योंकि हमारी जो दिवाली जो आने वाली है। तो सबसे पहले इन मिट्टी के कुल्हड़ को हम पानी में भिगो लेते हैं। इन कुल्हड़ को मैं पानी में इसलिए भिगो रही हूँ ताकि मैं इसमें जब होल करूँ तो आसानी से हो जाए। हम जब भी किसी भी मिट्टी के बर्तन में होल करना चाहते हैं तो हमें उनको थोड़ा गीला कर लेना चाहिए। तो देखिए इस प्रकार से कील या पेचकस से आप इसमें होल कर सकते हैं। होल देखिए बहुत ही आसानी से हो जाता है, आपको पता भी नहीं लगेगा कि होल कब हो गया। तो इस प्रकार से देखिए मैं सभी कुल्हड़ में होल कर लूँगी। तो इसके बाद हम इसमें करेंगे कलर। इन सभी कुल्हड़ पर मैं करूँगी सबसे पहले वाइट कलर। वाइट कलर करना बिल्कुल ऑप्शनल है, चाहे तो आप डायरेक्ट कलर कर सकते हैं जो आप करना चाहते हैं। वाइट कलर मैं इसलिए कर रही हूँ ताकि मुझे जो दूसरा कलर मैं इसके ऊपर करूँ उसकी एक ही कोटिंग करनी पड़े। अदरवाइज अगर मैं वाइट कलर नहीं करूँगी तो मुझे डबल कोटिंग करनी पड़ेगी। तो इस प्रकार से मैंने सभी कुल्हड़ को तैयार कर लिया है। अब मैं इनके ऊपर करूँगी पांच कलर, क्योंकि मेरे कुल्हड़ पांच है तो मैंने पांच ही कलर इन पर करने के लिए लिए हैं। तो आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कलर डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कौन-कौन से कलर करने हैं। तो मैंने यहाँ पर रेड, येलो, ग्रीन, ब्लू और ऑरेंज कलर लिया है। तो मैं सभी कुल्हड़ पर ये कलर कर लूँगी। तो देखिए मैंने नीचे की तरफ एक लेयर छोड़ दिया वाइट। वाइट मैंने इसलिए छोड़ी है क्योंकि मुझे इस पर दूसरा कलर करना है। आप चाहें तो इस पर लेस लगा सकते हैं, मिरर लगा सकते हैं या वार्लिंग पेंटिंग भी कर सकते हैं या कोई पैटर्न ड्रॉ कर सकते हैं। मैंने इसको हाईलाइट करने के लिए यहाँ पर दूसरा कलर किया है। मैंने सभी कुल्हड़ पर कलर कर लिए हैं। देखिए इस प्रकार से आप चाहें तो अपने हिसाब से इस पर कलर कर सकते हैं। अब मुझे लटकन बनानी है, यानी हैंगिंग बनाऊंगी मैं। उसके लिए मैं यहाँ बना रही हूँ टसल, क्योंकि जो हम इनको हैंग करेंगे हैंगिंग को, तो उनके लिए हमें इसमें कुल्हड़ की एक लटकन बनानी है। तो यहाँ पर मैंने लकड़ी के बीड्स लिए हैं, मैं इन्हीं के ऊपर ये पांच कलर कर लूँगी। आप चाहे तो क्ले से बीड्स बना सकते हैं, क्ले से भी इजीली बीड्स बन जाते हैं। मेरे पास नहीं थे तो मैंने इनका यूज किया है। अब मैं हैंग करने के लिए एक पाइप लूँगी। आप पाइप की जगह लकड़ी ले सकते हैं या कोई भी रिंग ले सकते हैं, आपके पास जो है आप वो ले सकते हैं। मेरे पास ये पाइप रखा हुआ था तो मैंने इसी का यूज कर लिया। अब मैं पाइप के ऊपर पहले कलर कर लूँगी ताकि ये दिखने में बहुत ही ब्यूटीफुल लगे। तो मैंने पाइप पर ऑरेंज कलर किया है, आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो देखिए इस प्रकार से मैंने पाइप रेडी कर लिया है। अब मैं बनाऊंगी जो लटकन हैंग करनी है मुझे हैंगिंग के अंदर। तो सबसे पहले मैं टसल पर जो धागा है जिस पर मैं हैंग करूँगी उसकी नोट लगा लूँगी। आप चाहें तो यहाँ पर बीड्स का यूज कर सकते हैं ताकि जो हमारी ये टसल है वो कुल्हड़ के होल में से ऊपर की तरफ नहीं निकले। मैंने यहाँ बीड्स का यूज नहीं किया है, मैं इसको प्लेन ही रख रही हूँ। मोटी नोट लगा दी है ताकि होल में से ऊपर की तरफ ये नहीं निकले। तो इस प्रकार से देखिए मैंने जो टसल बनाया था उसमें कुल्हड़ को डाल दिया है। जो टसल है उसको इस प्रकार से हैंग किया है ताकि वो पूरी नीचे की तरफ दिखाई दे। आप चाहें तो इसको अंदर की तरफ रख सकते हैं। इसके बाद मैं इसमें बीड्स डालूंगी। तो देखिए जो मेरे कुल्हड़ का कलर है वो ऑरेंज कलर है, तो यहाँ दो ऑरेंज कलर की बीड्स लूंगी और एक जो लटकन यानी जो टसल है रेड कलर का उस कलर की बीड्स लूंगी। तो मैं तीनों बीड्स को इसके अंदर डाल दूंगी। तो ये देखिए इन बीड्स को मैं पेस्ट कर दूंगी किसी भी ग्लू की सहायता से। तो मैंने यहाँ पर सिलिकॉन ग्लू का यूज किया है बीड्स को पेस्ट करने के लिए ताकि वो अपनी जगह से हिले नहीं। जिस प्रकार से आपको जो पैटर्न बनाना है आप बना सकते हैं। ढेरों तरह की हैंगिंग बनती है कुल्हड़ से। आपको जो पैटर्न अच्छा लगे आप उस प्रकार से कर लीजिए। तो देखिए मैंने यहाँ पर बीड्स को इधर पेस्ट कर दिया है। इसके बाद समान दूरी पर मैं दूसरा बीड्स पेस्ट कर दूंगी रेड वाला। अब इसके ऊपर मैं फिर से ऑरेंज कलर का जो बीड्स है उसको पेस्ट कर दूंगी। तो इस प्रकार से देखिए मेरी जो एक लटकन है वो बनकर तैयार हो गई है, जो हैंगिंग में मैं हैंग करूंगी। इसी प्रकार से मैं सारी हैंगिंग तैयार कर लूंगी। जो बीच वाली हैंगिंग है वो मैं थोड़ी लंबी बनाऊंगी, उसके बाद जो साइड वाली है वो समान बनाऊंगी और जस्ट उसके साइड वाली वो समान बनाऊंगी। मतलब बीच वाली लंबी होनी चाहिए और साइड वाली बराबर, फिर उसके साइड वाली बराबर। तो इसमें देखिए मैंने पांच होल कर लिए क्योंकि पांच ही कुल्हड़ हैंग करने हैं मुझे इसमें। तो मैंने पाइप में से होल कर लिया था। तो इस प्रकार से देखिए अब इसके ऊपर मैं हैंग करूंगी। तो देखिए इस प्रकार से मैं सभी कुल्हड़ को इस पाइप पर हैंग कर दूंगी ताकि हमारी हैंगिंग बनकर तैयार हो जाए। आप जब भी इसमें कुल्हड़ को हैंग करें तो पाइप को किसी को पकड़ा दीजिए ताकि जो हमारी हैंगिंग का बैलेंस है प्रॉपर बन जाए। अकेले से तो ये इसका जो बैलेंस है नहीं बनेगा। मैंने अपने हस्बैंड की हेल्प ली थी इसको हैंग करने में। तो देखिए मैंने बीच में से इसको जो सबसे बड़ी हैंगिंग है वो हैंग कर दी है। इसका देखिए जितना हमें जितनी लंबी बनानी है उतनी हम फिर इसके बाद जो हमारा धागा है उसको अच्छे से नोट लगा देंगे, यानी बांध देंगे इस प्रकार से। आप चाहें तो इसकी जगह सूतली का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने ऊन का इस्तेमाल इसलिए नहीं किया क्योंकि ऊन थोड़ी कच्ची होती है, उसका टूटने का डर रहता है। तो मैंने यहाँ पर मोटा वाइट कलर का धागा लिया है जो काफ़ी मजबूत होता है। तो देखिए मैंने बीच वाली लटकन को हैंग कर दिया है। इसी प्रकार से मैं साइड में हैंगिंग को हैंग कर लूँगी। तो मैंने सभी लगा दी है और साइड में इसको हैंग करने के लिए वही जो वाइट धागा था उसको बांध दिया है और उसको साइड से लपेट दिया है ताकि दिखने में अच्छी लगे। आप चाहें तो इसके ऊपर मिरर पेस्ट कर सकते हैं, मैंने नहीं किया क्योंकि मुझे ये प्लेन ही रखने थे। तो ये देखिए मेरी लटकन का फाइनल लुक। सभी को राधे राधे।